Pancholi मेरा भाई है और देखिए कोर्ट कचहरी का मामला है और सच तो अपने को मालूम नहीं क्या है, बट रियली कंडोलेंस टू क्या नाम, jiah khan.
जिया
सीबीआई की एक स्पेशल कोर्ट ने 28 अप्रैल को एक्टर सूरज पंचोली को बरी कर दिया, जिन पर 2013 में एक्ट्रेस jiah khan की सुसाइड के लिए उकसाने का आरोप लगा था। ये वर्डिक्ट जिया के मुंबई के सागर संगीत अपार्टमेंट स्थित फ्लैट में डेड पाए जाने के करीब 10 साल बाद आया है। कहा जाता है कि jiah khan सूरज पंचोली के साथ रिलेशन में थी, जो तब बॉलीवुड में अपनी आइडेंटिटी बनाने की कोशिश कर रहे थे। जिया ने एक नोट छोड़ा था, जिसके बाद शक सूरज की ओर गया था, जिसके बाद उनकी मौत के सिलसिले में उनको अरेस्ट किया गया था। जिया के सुसाइड के एक हफ्ते बाद सूरज पर आईपीसी की धारा 306 के तहत कथित रूप से मामला दर्ज किया गया। के बाद जिया की मां राबिया खान ने कई दलीलें दी थी, जिसके बाद 3 जुलाई 2014 को मुंबई हाई कोर्ट के इंस्ट्रक्शंस के बाद केस सीबीआई को सौंप दिया गया था। अब एक्ट्रेस rakhi sawant ने jiah khan सुसाइड केस में सूरज के बरी होने पर रिएक्शन दिया है।
कर दिया गया है। 10 साल का केस था बहुत पुराना, जिसमें आज उनको बेल मिल गई।
ओह, बरी हो गया।
हाँ, बेल मिल गई।
और सूरज पंचोली मेरा भाई है और देखिए कोर्ट कचहरी का मामला है और सच तो अपने को मालूम नहीं क्या है, बट रियली कंडोलेंस टू क्या नाम, jiah khan, jiah khan को, because एक माँ ही उसका दर्द जान सकती है, नो डाउट।
jiah khan.
उस वक्त उन्होंने जो सुसाइड किया तो हमें नहीं मालूम क्या सिचुएशन थी, you know what is the truth. मुझे नहीं समझ में आता ये लड़कियां प्यार में आके क्यों सुसाइड करती है यार। एक चला गया तो दो दो चार आ जाएंगे, है कि नहीं?
ये बात सही है।
हाँ, अगर स्टेशन सही सलामत है तो ट्रेन तो हजार गुजरेगी।
अरे ले।
क्या कहते हो? देखो मैं कितना अच्छा स्टेशन हूँ, है ना?
हाँ, गाड़ी दौड़ा दिए, बांधे में गिरा दिए, गिरा दिए।
तो देखिए ऐसा नहीं है, हर लड़की को, देश की लड़की को प्यार होता है। मुझे भी हुआ, मेरे साथ तो इतनी ट्रेजेडी हुई, ठीक है। हम सब भूल के देखो अभी हम हंस रहे हैं, क्योंकि ज़िंदगी एक ही है और बार बार नहीं मिलती है, तो मरना नहीं है किसी के प्यार में, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, है ना।
बार बार नहीं मिलती।
आगे निकल जाना है, क्या पता ज़िंदगी में और कोई बेहतर लिखा हो।